Welcome friends, Facebook या इंस्टाग्राम में ऊपर नीचे जब हम स्क्रॉल करते हैं तो हमें ऐड दिखती है। जैसे कि ये फेसबुक है और इसमें ये जो है ये एक ऐड है। यहाँ साइड में ये भी एक ऐड है। ऐसी ऐड अपने बिजनेस के लिए आप खुद भी बना सकते हैं। फेसबुक में ऐड देना फायदेमंद है। फेसबुक विश्व में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। पूरे विश्व में फेसबुक के दो सौ पैंतालीस करोड़ से ज़्यादा यूजर्स हैं और एक सौ अस्सी करोड़ से ज़्यादा एक्टिव यूजर्स हैं। आपको जान के ताज्जुब होगा कि पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा फेसबुक के यूजर्स इंडिया में हैं। इंडिया में चौंतीस करोड़ फेसबुक यूजर्स हैं और उसमें से पच्चीस करोड़ से ज़्यादा एक्टिव यूजर्स हैं। एक्टिव यूजर्स मतलब कि जो डेली फेसबुक यूज करते हैं। आपके कस्टमर फेसबुक पर है, अगर आप नहीं हैं तो आप कस्टमर मिस कर रहे हैं। फेसबुक में ऐड चलाकर आप भी हजारों लाखों कस्टमर को अट्रैक्ट करके अपना बिजनेस बढ़ा सकते हैं। आपका बिजनेस छोटा हो या बड़ा, भले आप घर से ही कोई काम कर रहे हो विदाउट ऑफिस, आप फेसबुक में ऐड दे सकते हैं। एक और इम्पोर्टेंट बात, फेसबुक में ऐड चलाते हैं तो कितना खर्चा होता है? तो फेसबुक में आप सिर्फ पाँच सौ या एक हज़ार रुपीस में भी ऐड रन कर सकते हैं। एक हज़ार रुपीस में भी आप पाँच दिन तक आपकी ऐड चला सकते हैं। फेसबुक में ऐड शुरू करने के लिए सबसे पहले आपको बिजनेस मैनेजर अकाउंट बनाना है। इस वीडियो में बिजनेस मैनेजर अकाउंट कैसे बनाते हैं वो देखेंगे। जैसे कि बिजनेस मैनेजर अकाउंट बनाने के लिए आपके पास पर्सनल अकाउंट होना चाहिए और मैं मानता हूं कि पर्सनल अकाउंट तो हर एक के पास होगा ही। बिजनेस मैनेजर अकाउंट बनाने के लिए जैसे कि मैंने एक डॉक फाइल यहाँ तैयार किया है जिसमें step by step business manager account कैसे बनाते हैं वो यहाँ जानकारी दी है।
ये पांच स्टेप मैंने यहाँ बताए हैं, वो पांच स्टेप से हम बिजनेस मैनेजर अकाउंट बना सकते हैं। जैसे कि create business manager account, add page, create ad account, add people, add payment method. जैसे कि फर्स्ट स्टेप लेते हैं बिजनेस मैनेजर अकाउंट बनाना। तो यहाँ ये लिखा ही है कि business dot Facebook dot com पे आप लॉगिन हो। जैसे कि यहाँ मेरा अकाउंट है, मेरा बिजनेस मैनेजर अकाउंट तो है, मैं आपको इनकॉग्निटो मोड में बताता हूँ कि यहाँ business dot Facebook dot com यहाँ आप क्लिक करें तो यहाँ जैसे कि क्रिएट अकाउंट पे आप क्लिक करें। जैसे कि आपको सबसे पहले लॉगिन करना है, आप जैसे कि यहाँ क्रिएट अकाउंट पे भी क्लिक करेंगे तो आपको फर्स्ट आप लॉगिन हो ऐसा आपको मैसेज आएगा। यहाँ अपना ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर और पासवर्ड डाल के आप पहले लॉगिन हो जाइए। लॉगिन हो जाएंगे तो बाद में अगेन वापस आपको क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है, जिसे कि यहाँ मैंने बताया है कि क्रिएट अकाउंट, फिर लॉगिन होना है, फिर वापस क्रिएट अकाउंट। तो फिर आपको सिर्फ ये तीन इंफॉर्मेशन देना है। First, your business and account name, मतलब कि आपकी जो कंपनी है या जो भी छोटा या बड़ा जो भी बिजनेस है, जो आपने नाम दिया है बिजनेस का, जैसे कि एक्स वाई जेड एंटरप्राइज, या जैसे कि आप एक छोटा अकाउंट का काम घर से करते हैं, आपने नाम दिया है जैसे कि राजेश अकाउंटिंग सर्विस, तो यहाँ आप नाम दीजिए राजेश अकाउंटिंग सर्विस, जो भी नाम है तो वो आपको देना है। Second, your name. Your name में वैसे आपका नाम आ ही जाएगा, पर फिर भी नहीं तो आप अपना नाम लिखिए कि आपका नाम क्या है। फिर your business email, यहाँ आपका जो ईमेल है वो ईमेल दीजिए, जीमेल हो या जो भी आपका पर्सनल प्रोफेशनल ईमेल हो, जो भी आप देना हो दे सकते हो, जीमेल भी आप दे सकते हो। पर याद रखिए ये जीमेल या जो भी एक ईमेल आईडी है उस पे ही फेसबुक आपको ईमेल करेगा ये आपके अकाउंट के बारे में। तो कोई भी आप यहाँ ईमेल आईडी कोई भी मत दे दीजिए, जो आप डेली एक्सेस करते हैं वही ईमेल आईडी आप यहाँ डालें, क्योंकि इंफॉर्मेशन उसी ईमेल पे आएगी, तो कुछ प्रॉब्लम ना हो इसके लिए आप वही ईमेल आईडी यहाँ डालें। फिर आपको ये तीन इंफॉर्मेशन डाल के आप नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट देंगे तो फिर एक और इंफॉर्मेशन आएगी your business detail, जिसमें कंट्री, तो इंडिया, स्ट्रीट एड्रेस, तो आपका जो पूरा एड्रेस है बिजनेस का या घर का जो भी एड्रेस है, घर का एड्रेस हो वो भी दे सकते हो। सिटी जो भी अहमदाबाद, राजकोट, बड़ौदा जो भी है, स्टेट गुजरात या जो भी है, zip, postal code, phone number जो आपका है, आपका जो वेबसाइट है, वो सारी इंफॉर्मेशन आप यहाँ फिल करें। फिर जैसे कि नीचे आपको ऐसे पूछा जाएगा कि this account primarily use Facebook tools data to, तो यहाँ दो ऑप्शन है कि भाई आप ये अकाउंट को ये टूल डेटा वगैरह यूज़ करोगे तो किस लिए आप यूज़ करोगे। तो यहाँ जैसे कि प्रमोट इट्स ओन गुड्स और सर्विस, और दूसरा है provide services to other businesses. तो आप अपना काम करते हैं तो आप ये फर्स्ट वाला जो है वो आप टिक करें आगे, प्रमोट इट्स ओन गुड्स और सर्विस, इस पे आप टिक करें। एंड लास्ट में यहाँ सबमिट पे आप क्लिक करें। सबमिट पे क्लिक करेंगे तो तुरंत ही आपको एक इंफॉर्मेशन वो देंगे कि भाई वेरीफाई ईमेल। तो आप अपना ये जो भी जीमेल या जो भी ईमेल अकाउंट है वहां आप जाइए, वहां फेसबुक ने एक ईमेल भेजा होगा, तो वो ईमेल पे एक लिंक होगी, वो लिंक पे आप सिर्फ क्लिक कर दीजिए। तो क्लिक करेंगे तो तुरंत ही आपका बिजनेस मैनेजर अकाउंट क्रिएट हो गया है, मैसेज ऐसे आ जाएगा। ओके, तो इतना करेंगे। वेरीफाई ईमेल तो आप बाद में भी कर सकते हैं, आप जस्ट आगे बढ़िए और वेरीफाई ईमेल आप ये प्रोसेस पूरी हो जाने के बाद करेंगे तो भी चलेगा। तो उसके बाद जो नेक्स्ट स्क्रीन जो आएगी वो आपको पूछेगी ऐसा कि setup your business manager, business manager को सेटअप करो आप। वहां आपको ऐसे तीन बातें भी आ जाएगी कि page, add page, add account, create ad account, people, add people, ऐसा आएगा। तो आपको ये तीन जो है ऑप्शन वो आपको एग्जीक्यूट आगे करना है। कैसे, तो वो मैं बताता हूँ। जैसे कि फर्स्ट है ये पेज है, तो ये मैं पेज के बारे में बताता हूँ। डॉक फाइल में मैंने इसके लिए बताया कि मैं आपको इसके इंटरफेस में भी ले जाऊंगा और आपको सब बताऊंगा कि फेसबुक का जो इंटरफेस है वो चेंज होता रहता है। तो मैंने इसके लिए डॉक फाइल बनाई है, तो आप ये डॉक फाइल के हिसाब से ही करें। और मैं इंटरफेस भी बताऊंगा कि अगर कोई इंटरफेस चेंज हो गया तो मैंने यहाँ जो लिखा है उस हिसाब से ही आप करिए तो हो जाएगा और आप इजी हो जाएगा। पाँच मिनट में आप बिजनेस मैनेजर अकाउंट क्रिएट कर देंगे। तो जैसे कि पेज, पेज में जैसे कि आपको नीचे तीन ऑप्शन वो पूछेंगे पेज में कि add a page you own, फिर लिखा होगा ऐड समवन एल्स पेज, फिर लिखा होगा क्रिएट अ न्यू पेज। आपने अगर कोई पेज बनाया नहीं है तो यहाँ ये जो क्रिएट न्यू पेज है वहां से पेज बनाइए।
और अगर आपका पेज ऑलरेडी बना हुआ है तो मैंने जैसे कि इससे पहले वीडियो बनाया था कि फेसबुक पेज कैसे बनाते हैं, तो उससे आप पेज बना लीजिए पहले। तो फिर बाद में यहाँ ये जो Add Page you own, वहाँ आप खाली क्लिक कीजिए और क्लिक करके वो आपका जो पेज होगा वो ऑटोमेटिक वो बता देगा। उस पर जस्ट आप क्लिक करेंगे तो वो पेज है वो ऑटोमेटिक आपके बिजनेस मैनेजर में ऐड हो जाएगा, ठीक है। और नहीं तो फिर आप create a new page, new page create करने के और भी अलग अलग ऑप्शन बहुत है, दूसरी जगह से भी आप कर सकते हो, पर ऐसे करें आप। सेकंड है Ad Account, मतलब कि कोई भी एड आपको रन करनी हो तो उससे पहले आपको एक Ad Account बनाना पड़ता है एड के बारे में। तो उसमें भी जैसे कि आपको यहाँ तीन ऑप्शन यहाँ आएंगे कि add an ad account you own, फिर होगा add someone else ad account, फिर होगा create a new ad account. आप यहाँ ये जो create a new ad account है उस पर क्लिक कीजिए, उसमें नीचे यहाँ लिखा होगा क्रिएट Ad Account, उस पर क्लिक कीजिए और एक अपना नया Ad Account बना दीजिए। जैसे कि आप क्रिएट Ad Account पे क्लिक करेंगे तो नीचे आपको ऐसे पूछेंगे कि भाई Ad Account नेम, आपके Ad Account का नाम क्या है। तो आप जो भी रिलेटेड ये जो आपका एक्स वाई जेड एंटरप्राइज आपने नाम रखा था वो नाम भी आप दे सकते हो, या जैसे कि एक्स वाई जेड एंटरप्राइज आपकी कंपनी है या जो भी बिजनेस है उसमें आप कोई एक काम करना चाहते हो, जैसे कि भी आपको जो प्रोडक्ट है उसको सिर्फ सेल करना है, तो सेल पर्पस जो आपको नाम रखना हो वो आप रख सकते हो, एक्स वाई जेड सेल्स ऐसा ऐसा भी आप रख सकते हो, या आप एक्स वाई जेड सेल्स ही रखो तो भी रख सकते हो। तो आप ये Ad Account का जो भी नाम देना चाहो वो नाम दे सकते हो। फिर जैसे कि टाइम जोन, तो टाइम जोन में आप जैसे कि इंडिया में हैं आप, तो जैसे कि यहाँ G M T five thirty Asia Kolkata आप सिलेक्ट करें। करेंसी में आप I N R Indian rupees जो है वो सिलेक्ट करें। पेमेंट मेथड तो वो अभी यहाँ करना जरूरी नहीं है, आप इतना करके यहाँ नेक्स्ट करें और आपको पूछा जाएगा कि who will this ad account be use for, मतलब कि this ad account will be use for, ये Ad Account किसके लिए यूज होगा। तो यहाँ जैसे कि लिखा है कि my business और दूसरा है अनदर बिजनेस और क्लाइंट। तो आप यहाँ अपने बिजनेस के लिए ही आपको एड रन करनी है तो आप ये my business पे क्लिक करें। ओके, my business पे क्लिक करें। दूसरे बिजनेस के लिए करना हो तो ये अनदर बिजनेस है, पर आपको अभी my business पे ही करना है। फिर वापस क्रिएट करें, क्रिएट करेंगे तो आपका Ad Account जो है वो बन गया।
ओके, फिर जैसे कि third, add people and set permission. Add people मतलब कि ये जो एड अकाउंट बनाया है, बिजनेस मैनेजर अकाउंट बनाया है, तो वो रन कौन करेगा, कौन इंसान, कौन व्यक्ति, पीपल, तो उसको परमिशन देनी पड़ती है। तो जैसे कि मैंने यहाँ लिखा है कि आप इसमें ऑटोमेटिक यहाँ आपका नाम आ जाएगा लेफ्ट साइड में, ठीक है, और आप साइड में ये ऑप्शन आ जाएंगे मैनेज कैंपेन्स, तो जैसे कि उसमें आप ऑन रखे, व्यू परफॉर्मेंस उसमें आप ऑन रखे। मैं आपको जस्ट बत, ये सब अंदर भी ले जाके आपको सब ये बताता हूँ, ये सब आपको मैं अंदर जाके भी बताता ही हूँ। फिर मैनेज क्रिएटिव हब मोकअप में ऑन रखे, एडमिन एक्सेस में मैनेज एड अकाउंट उसमें भी आप ऑन रखें और असाइन कर दें। आप असाइन करेंगे तो जैसे कि मैसेज will appear that, मतलब कि वो मैसेज ऐसा आ जाएगा कि भाई so and so ad account is created, ठीक है, ये ऐसा जो एड अकाउंट है ये वाला नंबर, वो नंबर आ जाएगा, वो अकाउंट क्रिएट हो गया है। बस उसको आप क्लोज कर दीजिए। ओके, और लास्ट जो ऑप्शन है वो है add payment method to run ads, कि आप ये जो एड अकाउंट चलाएंगे तो जो एड के लिए जो पैसा होगा जो फेसबुक चार्ज करेगा, तो वो कैसे चार्ज करे, इसके लिए आपको अपना क्रेडिट कार्ड वगैरह जो है वो आपको देना पड़ेगा, उसमें से ऑटोमेटिक वो चार्ज करेगा, जो भी उसकी जो सिस्टम है उस हिसाब से जितना पैसा होता है वो। तो जैसे कि हर महीने ऐसे वो करते हैं और आपको रिपोर्ट भी सब मिल जाएंगे। तो उसके लिए जैसे कि मैंने यहाँ लिखा है कि बिजनेस सेटिंग जो है उसमें जाना है। जैसे कि मैं ये जो ऑप्शन है ये मैं ऑप्शन यहाँ ही बता देता हूँ, जैसे कि ये business dot Facebook dot com मेरा जो बिजनेस मैनेजर अकाउंट है वो मैंने खोल के रखा है, और ये जो मैंने सारे जो ऑप्शन ये बताए, जैसे कि भले हम लास्ट में यहाँ है लास्ट वाला ऑप्शन ऐड पेमेंट मेथड, तो उसमें ये लिखा है कि बिजनेस सेटिंग, फिर ये सब करना है। तो जैसे कि बिजनेस सेटिंग वो आप यहाँ जाएंगे, यहाँ बिजनेस सेटिंग यहाँ होगा, ये ये आपको दिख रहा है ये लेफ्ट साइड में, तो आप वहाँ क्लिक कीजिए।
यहाँ आप क्लिक करेंगे तो यहाँ जैसे कि लिखा है कि ये पेमेंट ऑप्शन है, लेफ्ट साइड में होगा, ठीक है। तो यहाँ आप जाएंगे, यहाँ लेफ्ट साइड में बहुत सारे ऑप्शन है, वहाँ एक पेमेंट ऑप्शन यहाँ है, ये रहा, ये आप पेमेंट पे क्लिक करें। पेमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ Add Payment Method उस पर क्लिक करें। तो आप उस पर क्लिक करेंगे, यहाँ सब मैंने बताया ही है वैसे। तो आप Add Payment Method पे क्लिक करें तो ऐसे आ जाएगा। बिलिंग कंट्री में आप इंडिया ले लीजिए, करेंसी में इंडियन रुपीस, फिर यहाँ न्यू क्रेडिट कार्ड, तो क्रेडिट कार्ड जो है उसकी डिटेल आपको देनी है। क्रेडिट कार्ड पे जो नाम है वो नाम, कार्ड का नंबर, एक्सपायरी, मंथ, ईयर और सिक्योरिटी कोड, मतलब C V V code, C V V code होता है ना, पीछे होगा तीन कैरेक्टर में, तीन कैरेक्टर में डिजिट में सिक्योरिटी कोड होगा, तो वो आप यहाँ लिखिए और कंटिन्यू कर दीजिए। कंटिन्यू करेंगे तो आपको पान कार्ड पूछेंगे, तो पान कार्ड भी आप डाल दीजिए, ठीक है। तो आपका पेमेंट मेथड भी जो है वो भी आपका सेट हो गया। मेरा जैसे कि यहाँ पेमेंट मेथड मैंने हर एक एड अकाउंट के लिए अलग पेमेंट मेथड डाली है, तो मैंने यहाँ से नहीं डाली है, तो पर यहाँ से डालना भी अच्छा ही है, आप यहाँ से डाल दो। तो इस तरह से ये पांच स्टेप है ये। और ये जो ऑप्शन है मैं आपको बता दूं, जैसे कि ये जो पांच ऑप्शन में, जैसे कि मैं ये Add Page, तो जैसे कि आप यहाँ से भी कर सकते हो। यहाँ बिजनेस अकाउंट में आओगे तो यहाँ देखिए, यहाँ होगा पेज, आप पेज पे जाओ, पेज पे जाएंगे, जैसे कि मैंने यहाँ लिखा था ये जो पेज है इसमें ये तीन ऑप्शन है, ये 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 add page you own, add someone else page, create new page, तो वो ऑप्शन यहाँ भी आते हैं, ये add a page, request access to page, create new page. हमको ऐड बना हुआ है तो सिर्फ ऐड कर दे, ये वही ऑप्शन यहाँ से भी आप कर सकते हो। आपको दूसरा पेज डालना हो, तीसरा पेज डालना हो, पांचवा पेज डालना हो, तो यहाँ आके आप करो। फिर जैसे कि ये ऐड अकाउंट मैंने बताया, ये ऐड अकाउंट में भी तीन ऑप्शन वगैरह है, तो वो भी सब यहाँ होता है। ये ऐड अकाउंट ये सब बिजनेस सेटिंग में आता है, बिजनेस सेटिंग में अंदर जाते हैं तो ये सब कुछ आएगा। जैसे कि ये इसमें भी जैसे कि मैंने यहाँ बताया था ये तीन ऑप्शन पूछते हैं, यहाँ जैसे कि ये ऐड है, ये ये यहाँ उस पर क्लिक करें तो वही जो तीन ऑप्शन है वो यहाँ आएंगे।
तो आप यहाँ से बना सकते हैं। थर्ड, जैसे कि मैंने यहाँ बताया था कि ऐड पीपल, जिसमें ये सब मैंने बताया था, manage campaign, view performance, admin वगैरह, पीपल की बात है, तो वो भी यहाँ ऑप्शन होता है, ये पीपल, आप पीपल पे क्लिक करें। तो जैसे कि यहाँ मैंने बताया था कि ऐड पीपल, ये select your name left side, तो मतलब ये लेफ्ट साइड मतलब ये लेफ्ट साइड, ये राइट साइड में यहाँ आपका नाम होगा ही, तो उस पर आप खाली क्लिक करें। उस पर क्लिक करके जैसे कि मैंने फिर यहाँ बताया था कि फिर राइट साइड में ये सब होगा, ये चार ऑप्शन, उसको आपको ऑन करना है। तो यहाँ जैसे कि ये सब मेरी एसेट प्रॉपर्टी है, उसमें जैसे कि ये ऐड अकाउंट ये है, ये ये जो बात है वो पीपल की बात है। तो जैसे कि मुझे पेज के बारे में करना हो या जैसे कि ये Ad account के बारे में करना है, यहाँ मैं मेरी बहुत सारी प्रॉपर्टी, तो मैं आप में सिर्फ ये अकेला ही बताएगा ये कि फर्स्ट टाइम मेरे में ज़्यादा है इसके लिए। जैसे कि यहाँ ये एरो पे मैं क्लिक करूँगा तो जैसे कि मैंने बताया था वो आ गया, manage campaign, view performance, manage creative hub mockups, manage ad account, ये मैंने बताया था ना यहाँ, ये मैनेज Ad account वगैरह सबको ऑन करना है। मैंने बताया आपको कि यहाँ ये ये टोगल स्विच है, ये सबको ऑन करें, ऑन करें, ऑन, मेरे चारों चार ऑन है, और फिर सेव कर दे। ठीक है, तो इस तरह से आप बिजनेस मैनेजर अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। मैं फिर से जस्ट ये स्क्रीन फिर से बता देता हूँ, तो आप खाली जस्ट देख लें और बिजनेस मैनेजर अकाउंट बनाएं, सिर्फ पाँच मिनट में बन जाएगा। देखिए मैंने जो यहाँ लिखा है वैसा ही कीजिए। मैं धीरे धीरे वापस जाता, नीचे जाता हूँ। ठीक है, तो इस तरह से बिजनेस मैनेजर अकाउंट आप क्रिएट कर दीजिए। आगे आगे की जो वीडियो है उसमें फेसबुक पे ऐड कैसे चलाते हैं, तो उसका पूरा ट्यूटोरियल मैं वन बाय वन वीडियो बना के अपलोड करूंगा। इसमें कम से कम दस से पंद्रह वीडियो मुझे कम से कम बनाने पड़ेंगे, क्योंकि फेसबुक बहुत ही स्ट्रांग प्लेटफॉर्म है। दुनिया के टॉप टेन कंपनी में भी फेसबुक का नाम आता है और फेसबुक की जो कमाई है वो ऐड से ही होती है। सोचिए कितना पावरफुल प्लेटफॉर्म होगा ये कि लोग ऐड भी देते हैं करोड़ों रुपए की। तो इसमें बहुत सारी फैसिलिटी है, तो वो सब मैं अगले आगे वीडियोस बनाता जाऊंगा और अपलोड करता जाऊंगा।
आप जैसे कि ये जो चैनल है इस पे मैं ऑनलाइन पैसे कैसे कमाते हैं, सोशल मीडिया मार्केटिंग वगैरह जो है वो रिलेटेड मैं वीडियो बनाता हूँ। आगे भी फेसबुक मार्केटिंग के लिए भी आपको वीडियो सब देखने हैं तो नीचे सबसे पहले आप ये Subscribe बटन है उस पर आप क्लिक कर दीजिए, आइकॉन जो Subscribe है उसको आप प्रेस कर दीजिए। तो Subscribe कर देंगे तो क्या होगा कि आगे मेरे जितने भी वीडियो आएंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे, तो आप तुरंत ही वो जो नया वीडियो है वो आप देख सकते हैं। और फ़ायदा इसमें ये भी है कि ये आप फेसबुक मार्केटिंग का फेसबुक एड एजेंसी अपनी खुद की भी आप क्रिएट कर सकते हैं और पैसा कमा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो all the best and thank you for watching this video.